दोस्तों एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका the lovely point YouTube channel में। तो आज के वीडियो में बात करेंगे कि ड्राइविंग लाइसेंस की जब हम स्लॉट बुकिंग करते हैं तो उसमें नेक्स्ट थर्टी डेज, नेक्स्ट फोर्टी डेज, कहीं कहीं नेक्स्ट चालीस डे, पचास डे, क्योंकि लर्निंग तो बन जाता है लेकिन ड्राइविंग लाइसेंस की स्लॉट बुकिंग में प्रॉब्लम्स आती हैं। ज़्यादातर लर्निंग लाइसेंस फ्लैशलेस में अवेलेबल है। अगर आप भी फ्लैशलेस का अपना लर्निंग लाइसेंस बनाना चाहते हैं तो मैंने वीडियो का जो है काफ़ी सारे वीडियोज़ बना रखी हैं किस तरीके से लर्निंग लाइसेंस अप्लाई होता है, किस तरीके से बनाया जाता है। लेकिन इस वीडियो में मेन बात करेंगे ड्राइविंग लाइसेंस की स्लॉट बुकिंग का पूरा प्रोसेस, ठीक है। जैसे स्लॉट बुकिंग जो होती है, लर्निंग लाइसेंस बनने के तीस दिन के बाद ड्राइविंग लाइसेंस की फ़ीस पेमेंट करती है, उसके बाद स्लॉट बुकिंग हो जाता है। स्लॉट बुकिंग में आपको करने में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। आप दो महीने के बाद फ़ी पेमेंट करते हैं, उसके बाद स्लॉट बुकिंग करते हैं तो नेक्स्ट चालीस डे, नेक्स्ट साठ डे, नेक्स्ट नब्बे डे दिखा देता है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, इस तरीके की ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड या फिर वाहन रिलेटेड काफ़ी सारी जो वीडियोस होती हैं हमारे चैनल पे मिलती रहती हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो इसलिए आप मिस कर जाते हो जानकारी। इस तरीके की आपको नॉलेजेबल जानकारी मिलती रहेगी, ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड काफ़ी सारी जानकारी इस चैनल पर मिलती रहती है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास में जो बेल आइकन है इससे सिंपल पे ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, जिससे क्या होगा, हम कोई भी वीडियोज़ डालते हैं उसका जो नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। तो सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर लेना, ठीक है। अगर आपका स्लॉट बुकिंग का पूरा प्रोसेस समझ आया तो प्लीज़ वीडियो में कमेंट आपको ज़रूर करना है। अगर आपका आ, काम नहीं होता है तो वीडियो में गलत कमेंट भी कर दो आप, बेधड़क, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आपको प्रोसेस पूरा समझ आ जाए तो रियल में एक कमेंट अच्छा सा ज़रूर कर देना है, ठीक है। सबसे पहले ड्राइविंग लाइसेंस स्लॉट बुकिंग का शेड्यूल समझना होता है। ड्राइविंग लाइसेंस की स्लॉट बुकिंग करने के लिए सबसे पहले आपको सारथी डॉट परिवहन की वेबसाइट पर आना है। यहाँ पर सबसे पहले अपॉइंटमेंट के ऑप्शन पर टाइप कर देना है। जैसे हम अपॉइंटमेंट के ऑप्शन पे टाइप करेंगे इस तरीके से ये ऑप्शन खुल जाता है। सबसे पहले आपको लर्निंग लाइसेंस की इशू डेट ज़रूर चेक कर लेना है। जैसे लर्निंग लाइसेंस की सपोज जो इशू डेट है वो है पंद्रह एक दो हज़ार बाईस, ठीक है। जैसे हमने लर्निंग लाइसेंस की इशू डेट ये है, अब ये जो है पंद्रह सात दो हज़ार बाईस तक ये इशू डेट चलने की है। अब हमने जो अप्लाई किया है पंद्रह तीन में किया है, पंद्रह तीन दो हज़ार बाईस में अप्लाई किया हमने। तो ये जो स्लॉट बुकिंग है, हमें कब स्लॉट बुकिंग होगा? सबसे पहले तो आपको स्टार्टिंग में अगर आपको एक महीने के अंदर स्लॉट करते हैं तो स्लॉट बुकिंग इजीली मिल जाएगा। अगर आपका नेक्स्ट फोर्टी डेज जैसे इस तरीके का एरर आता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे ये हमने एक एप्लीकेशन डीएल की एप्लीकेशन टाइप करी, तो यहाँ पे हम एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ और कैप्चा टाइप करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसका छोटा सा ही शेड्यूल है, वही आपको समझना है, तो आप भी इजीली अपना स्लॉट बुकिंग कर पाओगे। ये नेक्स्ट, ये सारथी की जो साइट होती है इसकी रीजन से ये इन्होंने लॉक लगा रखे हैं, इसमें इन्होंने बंद कर रखा है स्लॉट बुकिंग सिस्टम। लेकिन ये स्लॉट बुकिंग तीस दिन जब आपका लर्निंग बचता है, जैसे लर्निंग लाइसेंस का मैंने आपको पहले भी समझाया था, पंद्रह सात दो हज़ार बाईस तक जैसे सपोज आपका वैलिड है लर्निंग लाइसेंस, छः महीने के लिए चलता है, तो आपको क्या करना है, सोलह तारीख सातवां महीना, मतलब सोलह तारीख छठा महीना, एक महीने पहले अर्थात उन उनतीस दिन या तीस दिन पहले स्लॉट बुकिंग करेंगे हम। जैसे लर्निंग लाइसेंस एक्सपायर हमारा हो जाएगा छः महीने में, ठीक है, तो हमें पाँच महीना और एक दिन, पाँच महीना एक दिन जिस दिन हो जाए उसी दिन हमें परमानेंट का स्लॉट बुकिंग करना है। तो ईजिली हमारा स्लॉट बुकिंग का जो कैलेंडर है खुल जाएगा और हमारी जो डेट मिलेगी अंडर पंद्रह डे या पंद्रह डे या दस दिन के अंडर अंडर की डेट मिल जाएगी, दस या बारह दिन की, ठीक है।
सबसे पहले आपको अब जैसे स्लॉट बुकिंग दिखा रहा है तो सबसे पहले आपको तीस दिन जैसे ही बचेंगे वो डेट लिख लेना है और वो ज़रूर आपको तारीख याद रखनी है कि हमें इस तारीख में अपनी स्लॉट बुकिंग करना है। जैसे लर्निंग लाइसेंस आपका जब एक्सपायर हो रहा है उससे तीस दिन पहले आपको स्लॉट बुकिंग करना है परमानेंट का। पूरा सिस्टम ये होता है। जैसे ये है देखो, जैसे बत्तीस तैंतीस छियालीस पचानवे, देखो पचानवे बाईस डेट ऑफ बर्थ है इसका, ये यहाँ पे हमने डेट ऑफ बर्थ डाल दिया और यहाँ पे ये जो हमें कैप्चा भर दिया, ठीक है। जैसे हमने सबमिट करा, अब जैसे हमने सबमिट करा तो ये नेक्स्ट तैंतीस डे दिखाएगा, नेक्स्ट डे, क्योंकि काफ़ी सारी मैंने ये देखा है कि आ, मैं अपने एक्सपीरियंस के अनुसार बता रहा हूँ। यहाँ पे देखो कैप्चा गलत हो गया ये, लेकिन दोबारा से हम कैप्चा डालते हैं। यहाँ पे दोबारा से हम एप्लीकेशन नंबर फिल करेंगे यहाँ पे और डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे कैप्चा फिल कर देंगे। जैसे हम कैप्चा फिल करेंगे, आपको एक चीज़ ज़रूर याद रखना है कि तीस दिन जब बचे लर्निंग का उसके बाद स्लॉट बुकिंग करना है। यहाँ पे देखो ये तैंतीस दिन दिखा रहा है, तीन दिन बाद एक वीडियो फिर दिखा दूंगा आपको बना के सपोज के लिए पूरा वाला, जिससे आपको पक्का Confirm हो जाएगा कि हाँ बिल्कुल सही स्लॉट बुकिंग होता है आपका। स्लॉट बुकिंग का जैसे अभी देखो मैं खोल रहा है, अभी नेट थोड़ा स्लो चल रहा है, इसके लिए थोड़ा माफ़ी चाहते हैं। यहाँ पे देखो आ, फाइल जो है इस तरीके से लॉगिन हो रहा है, यहाँ पे इस तरीके से जो आपको आ, देख लेना है थोड़ा सा। यहाँ पे देखो ये आ गया, इन दोनों पे हमने टिक करा। यहाँ पे देखो अब ये छः बारह दो हज़ार बाईस को एक्सपायर हो रहा है, देखो छः बारह दो हज़ार बाईस को लर्निंग एक्सपायर हो रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या देखो नेक्स्ट तैंतीस डे दिखा रहा है। हम अब तीन दिन और रुकेंगे, अभी तीन दिन रुकने के बाद जैसे ही ये तीस दिन क्रॉस कर जाएगा, उनतीसवें दिन स्लॉट बुकिंग हो जाएगा, ठीक है। मैं ये तुम्हें तीस दिन के बाद इसकी स्लॉट बुकिंग करके दिखाऊंगा और मैंने काफ़ी सारी स्लॉट बुकिंग करी भी है प्रैक्टिकली, हंड्रेड वन परसेंट आपका स्लॉट बुकिंग हो जाएगा। इस तरीके से जो प्रोसेस बताया मैंने लर्निंग बनने के, जैसे लर्निंग एक्सपायर हो रहा है तुम्हारा जिस तारीख को, उससे तीस दिन पहले स्लॉट बुकिंग करना है, स्लॉट बुकिंग ईजिली मिल जाएगा। तो I hope video आपको काफ़ी सारा पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आपसे छोटा सा गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन है सिंपल से ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा।